फाइनली 2 हफ्तों की छुट्टी के बाद आखिरकार one piece के मांगा चैप्टर 1072 के स्पॉयलर्स आ गए हैं। और देखो यार, स्पॉयलर्स पे बात करने से पहले ना एक बात सुन लो। देखो आज मैं ना छुट्टी मारने वाला था क्योंकि मेरे गांव में मेला लगा हुआ है और उस वजह से यार बैकग्राउंड में बहुत ज्यादा बॉक्स वगैरह बज रहा है, तो अगर तुमको सुनाई दे तो इसको इग्नोर मानना। I hope कि कॉपीराइट क्लेम ना आ जाए। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि बैकग्राउंड में आवाज ना आए, पर क्या कर सकते हैं यार, मकर संक्रांति का आज लास्ट दिन है। वीडियो पे बात करते हैं। स्पॉयलर्स हमें जन्मों बाद दिखाई देने को मिलते हैं एंड क्या कहूँ यार, ये स्पॉयलर्स बढ़िया है। प्लस एक बात याद रखना, यहाँ पर जो है एक चीज लिखा गया है कि 100% कंफर्म नहीं है, तो हो सकता है जब चैप्टर आएगा कुछ ना कुछ हमें स्पॉइलर से ज्यादा चेंजेस देखने को मिले, जैसा स्पॉयलर्स में दिखाया एग्जैक्ट वो चीज ना हो। खैर फिर भी हम बात करते हैं यार चैप्टर के स्पॉइलर की। तो सबसे पहले जो निकल के आता है चैप्टर का टाइटल, जहां पर हमें टाइटल ये दिया जा रहा है फिलहाल तो स्पॉयलर्स के हिसाब से the weight of memory. और जब मैं आगे पढ़ूंगा ना स्पॉइलर तब तुमको पता चल जाएगा क्या मतलब है इसका। नेक्स्ट कवर पेज में क्वीन, जज और सीजर क्लाउन, ये तीनों जो है वेपन क्रिएट करते हुए नजर आते हैं। क्या बना रहे हैं यार, कौन सा वेपन बना रहे हैं वो तो कवर पेज आएगा तब पता चलेगा। अब हमें जो फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहां पर वेगापंक एक चीज को एक्सप्लेन करता है कि जो कुमा है इनटेंजिबल थिंग्स को टेंजिबल थिंग्स में चेंज करने की ताकत रखता है। प्लस यहाँ पर हो सकता है कुछ लोगों को समझ में नहीं आया होगा, तो देखो एक तरह से जो लूफी का पेन है, क्या तुम उसको एक्चुअल में टच कर सकते हो? नहीं ना, पेन को टच नहीं किया जा सकता। मैं यहाँ पर रियलिटी की बात कर रहा हूँ, एनिमे वर्स में मत जाना, ठीक है। तो कुमा के पास पावर है कि वो उसको वैसा बना सकता है कि तुम उसको टच कर सको। और यहाँ पर एग्जाम्पल लूफी वाला दिया गया था थ्रिलर बार्क, याद है? कुमा अपने पावर की मदद से लूफी के अंदर जितना भी पेन होता है उसको जो है निकाल देता है, जिसको फिर जो है जोरो ले लेता है और फिर जोरो का वो बैडएस वाला नानीमो वाला मोमेंट हमें देखने को मिलता है। आगे हमें ये बताया जाता है स्पॉयलर्स के हिसाब से काकू जो है अपना डेविल फ्रूट अवेकनिंग वाला फॉर्म यूज करता है एंड फिर भी जोरो उसको हरा देता है। और मैं यार ये देख करके खुश हूँ क्योंकि लूफी वर्सेस रॉब लूची वाला यार थोड़ा लंबा खींच गया था एंड लूफी गियर 5 यूज करके उसके ऊपर दया दिखाया था, उसका इज्जत रखा था। जोरो भाई काट दो यार, कोई जरूरत नहीं है इसको लंबा खींचने का, बढ़िया किया। इसके बाद हमें एक और चीज बताया जाता है, it is revealed that Stussy is a clone of a former member of Rocks Pirate. अब देखो यहाँ पर हमें रॉक्स पायरेट का एक और नया कैरेक्टर इंट्रोड्यूस करवाया जाता है। ये कैरेक्टर और कोई नहीं, एडवल वीविल की ये बुढ़िया वाली मॉम है एंड जो स्टसी है एक्चुअली में इसका क्लोन है। तो तुम इस बात से अंदाजा लगाओ कि भाई ये बुढ़िया अपने जवानी के टाइम में कितनी ज्यादा मस्त दिखती होगी। एंड क्या कहूँ यार, झटका दे दिया यार ओडा ने। अब नेक्स्ट आते हैं, फिर से हमें कोमा से रिलेटेड बातें पता चलती है जहां पर वेगापंक बताता है। अब देखो ये वाला जो पूरा लंबा चौड़ा, मैं इसको पढ़ने के बजाय मैं तुमको शॉर्ट में समझा देता हूँ।
एक्चुअली में जो डॉक्टर वेगापंक है वो कुमा के ऊपर एक्सपेरिमेंट कर रहा था और एक्सपेरिमेंट के बाद क्या हुआ तुम सब तो जानते ही हो। वो एक्चुअली में मेमोरीज का वजन निकालने का कोशिश कर रहा था। जैसे कि एक साइंटिस्ट कोई थे शायद रियलिटी में जिन्होंने जो है आत्मा का वजन निकाला था। एंड अपना जो डॉक्टर वेगापंक है वो तो जानते ही हो, जीनियस है, सरफिरा साइंटिस्ट है। ये बंदा मेमोरीज का वजन निकाल रहा था और उसी के एक्सपेरिमेंट के चक्कर में कुमा का ये हाल हुआ है। इसी वजह से कहते हैं सरफिरे साइंटिस्ट के चक्कर में मत पड़ो भाई, ये कुछ भी करते रहते हैं यार। अब मैं ये चीज जानने के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ कि ज्वेलरी बॉनी क्या करती है, because मैंने बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशंस लगा के रखे थे कि कहीं कुमा ने खुद को सेक्रीफाइस किया, अपनी ये हालत इसलिए बनवाई है ताकि सेराफिम्स बन सके और सेराफिम्स हो सकता है आगे जाके ड्रैगन का साथ दे। भाई क्या क्या नहीं मैंने सोचा था, यहाँ साला सरफिरे साइंटिस्ट का एक्सपेरिमेंट बन गया और ये बंदा क्या किया यार। वो तुम सब अपनी राय जो कमेंट बॉक्स में देना, ये सब चीज जानने के बाद तुम्हारा क्या कहना है। अब देखो इसके बाद जो है कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन भी दिया गया है हमें रेडिट के तरफ से, उस पर आएंगे। उससे पहले ये सुन लो कि नेक्स्ट वीक ब्रेक नहीं है। साथ ही साथ हमें ये भी बताया जाता है कि काकू का जो अवेकनिंग है ना, लूची की तरह नहीं है और ना ही वो लूफी की तरह है। अब जब चैप्टर आएगा तब देखने को मिल जाएगा। वैसे यही था स्पॉइलर। अब तुम सब जो है स्पॉयलर्स देखने के बाद एक्सपेक्टेशंस बताओ यार चैप्टर से, क्योंकि मेरे एक्सपेक्टेशन बढ़े भी हैं घटे भी हैं, क्या कहूँ। वो जो रीजन बताया ना भाई, इस सरफिरा साइंटिस्ट यार मेमोरीज का वजन निकालने की कोशिश कर रहा था, इस चक्कर में एक बंदे को आधा पागल बना दिया। वैसे है तो ये जीनियस। चलो यही सब था बात करने के लिए यार, और लाइक मारना, सब्सक्राइब मारना, वो सब फॉर्मेलिटी पूरा कर देना, और हाँ इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।